नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको फॉर्म भरना दिखाऊंगा, री इशू फॉर्म। तो री इशू फॉर्म किस लिए होता है सबसे पहले ये समझ लीजिए, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। देखो, बहुत बार ऐसा होता था, आ, 2024 से पहले ऐसा होता था कि बैंक डिटेल्स गलत हो जाती थी, या तो अकाउंट नंबर गलत, या नाम गलत, या ब्रांच का आईएफएससी कोड गलत, इसकी वजह से अमाउंट सेटल हो गया लेकिन बैंक में पैसे नहीं आए। तो ऐसे में क्या हो गया, ऐसे में PF ऑफिस के पास वो पैसे बैंक वाले रिटर्न कर देते थे कि जो आपने अकाउंट नंबर वगैरह दिया था किसी के अकाउंट में डालने के लिए, वो तो अकाउंट है ही नहीं, तो हम आपको वापस कर देते हैं, आप अपना पैसा रखो। लेकिन वो पैसे ना PF ऑफिस कई बार जिसके खाते में से काटे गए होते हैं उसके खाते में वापस नहीं डालता। ऐसे में जब आप PF ऑफिस जाके उन्हें बोलते हैं कि जी हमारा ऐसे ऐसे अमाउंट सेटल हुआ था और हमारे बैंक में पैसे नहीं आए हैं, आप कृपया करके चेक कीजिए और वो जो पैसे सेटल हुए थे वो हमें या तो हमारे खाते में दे दीजिए या फिर हमारे PF पासबुक में वापस डाल दीजिए। इस चीज़ को करने के लिए एक रिक्वेस्ट लगाई जाती है जिसे री इशू फॉर्म कहते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि सही तरीका क्या है, आपके बैंक में पैसे किस तरह से रिटर्न आ जाने चाहिए अगर आपकी बैंक डिटेल सही नहीं है तो। आपको पहले तो ये घबराना नहीं है। अगर मान लो सेटल हो गया, सेटल होने के एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, पाँच छः दिन तक आप वेट कर सकते हो। पाँच छः दिन के बाद भी अगर नहीं आया तो फिर चिंता की बात हो सकती है, ठीक है। कई बार तकनीकी वजहों से ऐसा भी हो सकता है कि ऑल ओवर इंडिया में इस तरह हो जाए कि 10 दिन 15 दिन भी ना आए, तो 10 दिन 15 दिन मैक्सिमम है जब आपको वेट करना है, आपके सेटल होने के बाद आपके पैसे नहीं आए। बहुत सारे केस ऐसे हैं जो आज के नहीं हैं, बहुत सारे केस है 2017, 2018, 2020, 2022, 2023, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं और ये एक दो लोगों के नहीं हैं, मैं कह रहा हूँ लाखों रुपए पड़े हुए हैं, लाखों नहीं करोड़ों रुपए ऐसे हैं जो इन सालों में या फिर 2014 के बाद भी अगर देखा जाए तो 2014 से 2022 तक अगर मैं कहूँ तो करोड़ों रुपए ऐसे हैं जो कि सेटल हो गए लेकिन बैंक डिटेल गलत होने की वजह से PF ऑफिस के पास पड़े हुए हैं और वो पैसे कोई लेने नहीं आ रहा है। तो आप अगर इस तरह से केस हो आपका तो आपको क्या करना है मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले मैं एक आइडल सिचुएशन दिखा रहा हूँ। आइडली ये होना चाहिए कि जब आपके पैसे PF से कट गए और वो पैसे अगर नहीं आपके बैंक में आए तो वो पैसे रिटर्न आ जाने चाहिए। जब रिटर्न आते हैं तो इस तरह से लिखा आता है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारे बारह हज़ार रुपये सेटल हुए, लेकिन क्योंकि बैंक में नहीं आए तो ये हमारे वापस आ गए। हमारा फॉर्म जो पास हुआ था वो 17 मई में हुआ था और हमारे पैसे वापस आने में कितने टाइम लगा, दो महीने का टाइम लगा। इसमें दो महीने का टाइम भी लग सकता है, एक महीने का टाइम भी लग सकता है, और इसमें ऐसा भी हो सकता है कि उन्होंने रिटर्न किए ही नहीं। जैसे मैं आपको एक ख़ास केस बता रहा हूँ। खास केस ये है कि बिहार में पटना ऑफिस के अंदर में एक एसआईएस है, एसआईएस नाम की कंपनी है। ये एसआईएस कंपनी ने क्या किया, एसआईएस कंपनी का दिल्ली में कॉन्ट्रैक्ट चलता था। कॉन्ट्रैक्ट के अंदर में इसके पास बहुत सारे कंडक्टर थे, जो बस में कंडक्टर होते हैं वो थे। तो इन्होंने इन कंडक्टर्स का बैंक खाता खोला, आईसीआईसीआई बैंक का खाता खोला और आईसीआईसीआई बैंक का खाता जब खोला तो सबके खाते के आगे ज़ीरो लिखा हुआ था। जब सबकी केवाईसी करी गई तो किसी के भी खाते के आगे ज़ीरो नहीं मेंशन किया गया। ज़ीरो ना मेंशन करने की वजह से जब भी कोई व्यक्ति अपना PF निकालता था तो उसका PF सेटल हो जाता था, लेकिन पैसे उसके खाते में नहीं आते थे। और ऐसा करके एक दो नहीं हज़ारों लोगों का, हज़ारों जो कंडक्टर थे उन सबके पैसे बिहार के पटना ऑफिस में फंस गए हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पैसे अभी तक भी उनकी पासबुक में वापस नहीं आए हैं। तो वो इस वजह से नहीं आते हैं क्योंकि जो बिहार का पटना ऑफिस है ख़ास तौर पे वो इतना ध्यान नहीं देता है कि जिसके पैसे रिटर्न आ गए हैं बैंक की तरफ से उनको वापस करने का कष्ट किया जाए। ऐसा कष्ट पटना ऑफिस नहीं करता है। ऐसे में अगर आप अपना री इशू फॉर्म या फिर A S R form, A S R form पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। ज़्यादातर जगह ASR Form चलता है और कुछ जगहों पे री इशू फॉर्म चलता है। तो अगर आपका इस तरह का केस हो जहां आपके पैसे नहीं आए हैं तब आपको री इशू फॉर्म भरना पड़ेगा। ठीक है, समझ गए आप। तो यहाँ आप जो रिक्वायरमेंट है वो मैं आपको समझा दिया हूँ कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। अब मैं आपको दिखाता हूँ री इशू फॉर्म किस तरह से चलता है। तो री इशू फॉर्म में कुछ इस तरह का फॉर्म है। ये हमने नोएडा ऑफिस से फॉर्म लिया था और इस नोएडा ऑफिस के फॉर्म में नाम पहले से ही नोएडा ऑफिस का लिखा है, लेकिन अगर आप अपना फ्रेश फॉर्म लेंगे, मान लीजिए नियर बाय PF ऑफिस से जाके लेंगे, तो वहाँ पे उनके एड्रेस का नाम हो सकता है। ये नोएडा ऑफिस ने छपवाया है इसलिए यहाँ पे उनका नाम लिखा है। अब यहाँ आपको देखना है कि यहाँ पे ये क्या क्या लिखने के लिए कह रहे हैं। तो यहाँ पे लिखने के लिए कह रहे हैं कि भाई आप अपना पहले तो नाम लिखो, तो यहाँ आपको अपना नेम लिख देना है। उसके बाद कह रहे हैं कि खाते का you serial, serial U P, ये क्या चीज़ है पता नहीं, ये शायद इन्होंने चेक यहाँ पे पता नहीं क्या लिखा है, लेकिन यहाँ पे PF नंबर लिखा जाएगा। मेरे हिसाब से PF नंबर लिखा जाएगा। भविष्य निधि खाता संख्या यू पी, यू पी ऐसा कुछ है नहीं। आप यहाँ पे इसे खाली छोड़ सकते हैं या फिर यहाँ पे PF नंबर लिख सकते हैं। उसके बाद आता है ये, ये डिटेल लिखने की। तो देखो कई बार अगर मान लो फॉर्म नंबर 19 पास किया जा रहा है और टेन सी पास किया जा रहा है, तब तो आपके दो फॉर्म पास होंगे, दो अलग अलग आपके बैंक खाते में पेमेंट आएगी। तो इन्होंने जो फॉर्मेट दिया है उसमें क्या लिखा है, उन्होंने ये फॉर्मेट में दिया है कि भाई आप ना एक ही फॉर्म के अंदर में जितने आपके चेक नहीं आए हैं, जितने आपकी पेमेंट नहीं आई है वो आप सारी डाल दो। जैसा कि हमने यहाँ देखा था, यहाँ पे हमारा एक क्लेम भरा गया वो भी नहीं आया, दूसरा क्लेम भरा गया वो भी नहीं आया। तो अगर इस केस में हमें री इशू फॉर्म भरना होता तो हम एक ही फॉर्म के अंदर में दोनों पेमेंट का लिख देते, 21 मई का भी नहीं आया और 17 मई का भी नहीं आया। तो आपको यहाँ पे एक तो डेट दिख रही है और एक अमाउंट दिख रहा है कि कितना अमाउंट है। ओके, समझ गए। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस फॉर्म को भरने के लिए अब यहाँ पे और क्या लिखना बाकी रहे, हमें यहाँ पे फॉर्म नंबर लिखने के लिए कह रहा है। तो हमारा मान लो कि एक फॉर्म 19 है, दूसरा फॉर्म 10 सी है, वरना क्या होगा 31 31 फॉर्म लिख देंगे। अब यहाँ चेक नंबर कह रहा है, जारी करने की तारीख कह रहा है, ठीक है, और कैंसलेशन डेट कह रहा है, ये यहाँ कुछ नहीं करना है। वापस किए जाने का कारण ये भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब ये चेक नंबर वगैरह कहाँ से मिलेगा, तो चेक नंबर वगैरह आपको जो मिलेगा वो आपको मिलेगा इस तरह से कुछ एक शीट निकलती है, इस शीट पे लिखा रहता है कि आपको जो पेमेंट करी गई है उसमें चेक नंबर क्या है। आप देखेंगे तो यहाँ नज़र आ रहा है आपको चेक नंबर ये है और आपका अमाउंट ये है और आपका जो दिया गया है ये चेक का जो डेट है, चेक की डेट जो है वो नौ नौ दो हज़ार बाईस है। तो ये चीज़ आप देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि यहाँ पे हमें तीन रिक्वायरमेंट है, चेक नंबर, अमाउंट और हमारा डेट, ठीक है। तो ये तीन रिक्वायरमेंट जो आपकी है ये आपको अपने जो भी आपका ये ASR Form होगा या री इशू फॉर्म होगा यहाँ पे आप भर देंगे। उसके बाद आप नीचे जाएंगे, यहाँ पे आपको अपने बैंक खाता डालना है। अब देखो ध्यान रखना कि बैंक खाता आपका पहले केवाईसी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप केवाईसी में आपका लगा हुआ है आईसीआईसीआई बैंक और आप बोल रहे हो कि भाई मेरा तो यहाँ ना एचडीएफसी बैंक में पैसा दे दो, ऐसा नहीं चलेगा। जब इस बैंक खाते को वेरीफाई किया जाएगा तो ये बैंक खाता आपका पहले आपके PF रिकॉर्ड में केवाईसी में अपडेट होना चाहिए, उसके बाद ही होगा। यहाँ पे आप खाता नंबर डालेंगे, यहाँ पे आप अपना नाम डालेंगे और यहाँ पे ब्रांच का एड्रेस डालेंगे। मान लो H D F C Noida branch है तो आप यहाँ पे नोएडा लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे मेंबर की डिटेल लिखेंगे, नेम हो गया और ठीक है यहाँ पे फादर नेम हो गया। यहाँ पे आप अपना एड्रेस भरेंगे, आपका अपना जो आधार कार्ड वाला एड्रेस हो वो भर देना है। इस एड्रेस पे कुछ आना नहीं है तो ऐसा नहीं सोचना है कि भाई हम कौन सा एड्रेस भरें, हमारे कोरियर आएगा क्या, कोई कोरियर नहीं आएगा। ये जो है सिर्फ फॉर्म भरने का एक तरीका है। फिर यहाँ पे हो गया कि ये कंपनी की मोहर, तो जिस भी आईडी में से आप पैसा निकाल रहे हैं उसी आईडी के कंपनी वाले की मोहर लगेगी और आप यहाँ पे अपना साइन कर दोगे। तो इस तरह से हमने देखा कि री इशू फॉर्म कैसे भरा जाता है, क्या-क्या हमें भरना होता है, डिटेल्स हमें कहाँ से आती है। अगर आपके पास चेक वगैरह की डिटेल ना हो तो आप चेक की डिटेल मत भरिए, आप सिर्फ अपना अमाउंट भर दीजिए। कैसे भरना है, जैसे कि मान लो फॉर्म 31 आप भरोगे ना, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए कि आपका सिर्फ एक सिंगल फॉर्म बना, तो फॉर्म 31 बना, ठीक है, तो फॉर्म 31 भर दिया, आप चेक नंबर है खाली छोड़ दीजिए, जिस डेट में आपका सेटल दिखा रहा है वो डेट लिख दीजिए, और यहाँ पे मान लो कि आपका आईएफएससी कोड रॉन्ग हो गया था, ये आप लिख दीजिए, ठीक है। बस इतना आपको लिख के ये चीज़, अगर मान लीजिए आप अपना आ, पास में नहीं रहते हैं, दूर रहते हैं, तो आप इसे कोरियर कर दीजिए, कोरियर से आप भेज सकते हैं। इसके साथ में आपको क्या लगाना है, चेक होना अनिवार्य है, चेक नेसेसरी है, और साथ में आपको अपना आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी लगानी है और आधार कार्ड पे साइन कर देना है, चेक पे कैंसिल लिख देना है ऐसे। ये मैंने आपको समझाया है। बहुत जगह ASR form भरा जाता है, कुछ जगह री इशू फॉर्म भरा जाता है, दोनों ही फॉर्म्स में मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हैं। ये एक ऑथेंटिक चैनल है, जो काम प्रैक्टिकल किया जाता है वही काम यहाँ बताया जाता है। तो अगर आप मेरे से सीखना चाहें तो आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर आप पर्सनल कंसल्टेशन करना चाहें तो वो सर्विस भी अवेलेबल है। मैं पर्सनल कंसल्टेशन भी करता हूँ, PF withdrawal की सर्विस भी प्रोवाइड करता हूँ। सभी चीज़ों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली जानकारी भरी वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।